A New Oxford Modern English Book, Class 7th, A Voice In The Dark, written by W. H. Davis. Complete explanation in Hindi. यहाँ ये जो पूरी स्टोरी दी गई है वो डब्ल्यू एच डेविस की खुद की ऑटोबायोग्राफी जैसा हम बोल सकते हैं। इसमें उन्होंने अपना एक पैर लूज़ किया था, उनका जो एक फूट था, उनका जो फूट था एक्सीडेंट में टूट गया था। और ये जो स्टोरी है, this story is from Canada. Canada में जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होती है और यहाँ पे जो सिटीज़ के या स्टेट्स के नाम बोले गए हैं, दैट इज़ ओटावा, विनीपेग और Renfrew. These are the places which are in Canada. तो कनाडा में बहुत ज़्यादा ठंड होती है। तो यहाँ से स्टार्ट होता है, the snow was still deep and morning and evening cold when a week after this we reached Ottawa. Ottawa. जो बर्फ़ थी वो बहुत ज़्यादा थी, बहुत लेयर्स डीप थी, यानी हल्की सी बर्फ़ नहीं पड़ी थी, कई लेयर्स बन गई थी बर्फ़ की। सुबह से सुबह और शाम तो बहुत ज़्यादा ठंड थी। कब? जब हम एक हफ्ते के बाद कहाँ पहुँचे? ओटावा में पहुँचे। ये जो प्लेस है वो बहुत ठंडी है, ये बताया गया है। द एक हफ्ता उन्होंने ट्रैवल किया हुआ है एक हफ्ते के बाद। The slow travelling was not at all my liking and I often persuaded my companion to make more haste towards Winnipeg. धीरे धीरे ट्रैवल करना मुझे कभी पसंद नहीं आया था, इसीलिए जो मेरे साथ मेरा कंपेनियन था जिसका नाम था जैक, मैंने उसको कन्विंस किया, मैंने उसको समझाया कि हमको फास्ट चलना चाहिए, हेस्ट जर्नी करना चाहिए towards the Winnipeg, that is another name of the place. This he agreed to do, वो भी मेरी इस बात पे एग्री हो गया। So the next morning we jumped a freight train. So अगले दिन हम फास्ट जर्नी के लिए दूसरी ट्रेन ढूँढने लगे और वो जो थी वो ट्रेन फ्राइट ट्रेन थी। फ्राइट ट्रेन मतलब जो सामान कैरी करती है और जो ज़्यादा जगह कहीं रुकने वाली नहीं थी, हमारा अंदाज़ा था। Determined to hold it for the whole day, हमने डिसाइड कर लिया कि हम इसी के थ्रू जाएँगे। अनफॉर्चुनेटली लेकिन हुआ क्या, वो जो ट्रेन थी वो भी एक सिंपल लोकल ट्रेन निकली, वो भी कोई फास्ट गोइंग ट्रेन नहीं निकली और it's being very slow, slow तो नहीं पर ये वेरी स्लो थी, काफ़ी स्लो चल रही थी। Having to stop on the way at every insignificant little stations.
इतनी ये स्लो ट्रेन थी कि हर बिना किसी इम्पोर्टेंस वाली इनसिग्निफिकेंट यानी बिल्कुल छोटी छोटी सी जहाँ पे लगता नहीं है कि ट्रेन ने रुकना चाहिए, वहाँ भी रुक रही थी। We left it हम परेशान हो गए इतनी स्लो जर्नी से और हमने उस ट्रेन को छोड़ दिया। कहाँ पे? At a town called Renfrew एक टाउन में, एक सिटी में हम रुक गए, ट्रेन से निकल गए, जिसका नाम था Renfrew Intending that night to beat a fast overland passenger train और ये हम कोशिश करने लगे उस रात कि हमको एक फास्ट पैसेंजर ट्रेन मिल जाए which would convey us four or five hundred miles before day break जो हमको 400 से 500 मील दिन होने से पहले रात भर में ही पहुँचा दे। With this object we sat in the station waiting room ये सोच के हम स्टेशन के वेटिंग रूम में जाके बैठ गए। अनटिल इवनिंग शाम तक के। And then some twenty minutes before the train became due अब यहाँ पे जो उनकी जर्नी है वो विदाउट टिकट है। इसलिए वो ट्रेन के प्लेटफॉर्म पे जाने के बजाय जब 20 मिनट थे ट्रेन में आने में तो वो जब ट्रेन पहुँचने में 20 मिनट के करीब थे तो उन्होंने वेटिंग रूम को छोड़ दिया। We slipped out वहाँ से चले आए। Unobserved and took possession of an empty car हम इस तरीके से वहाँ से निकल गए कि जिस किसी का ध्यान हमारी ओर न जाए और हमने एक जाके एक जगह पे रुक गए। वो थी एक खाली कार एम्प्टी कार ढूंढी जो कि खुली हुई थी, उसमें जाके हम बैठ गए। Stationary some distance away जो ये एम्प्टी कार थी वो खड़ी थी स्टेशनरी थी और वो थोड़ा सा ही दूर डिस्टेंस पे थी। From which place we could see the train coming and yet be unseen from the station platform और उस जगह बैठ के हम, हमारे लिए पॉसिबल था कि हम ट्रेन को देख पाते, पर हमको कोई प्लेटफॉर्म से देख नहीं पा रहा था। This train would soon arrive और ये जो ट्रेन है बहुत जल्दी ही आ गई। फॉर पैसेंजर्स वर और जो ट्रेन जो है प्लेटफॉर्म पे आने लगी। For passengers were already pacing the platform कुछ जो पैसेंजर्स थे वो प्लेटफॉर्म पे पहले ही उस ट्रेन का वेट कर रहे थे। The luggage was placed in readiness उन्होंने अपने लगेज एकदम प्लेट ट्रेन के सामने प्लेट जहाँ उनका कोच था उसके सामने लगा के रखे थे। And a number of curious people having nothing else to do had assembled here to see the coming and going of the train. और कई लोग ऐसे भी थे जिनको ट्रेन में नहीं चढ़ना था, पर वो क्यूरियस थे, उनको हमेशा कुछ जानने की इच्छा रहती थी और उनको कोई काम करने के लिए भी नहीं रहता था, जिसकी वजह से जिसकी वजह से वो जमा हुए थे। हैड असेंबल्ड यानी आके जमा हुए थे, खड़े हो गए थे, जमा, खड़े हो जाना कहीं पे, रुक जाना, असेंबल होना, जमा हो जाना, रुक जाना, एक जगह पे आके खड़े हो गए थे आती ही और जाती हुई ट्रेन को देखने के लिए। At last we heard its whistle and looking out, हमने जब उसकी सीटी की आवाज़ सुनी ट्रेन की, हमने बाहर देखा। We saw the headlight in the distance.
हमको ट्रेन के उस वक्त शाम हो चुकी थी, हमने हेडलाइट थोड़े डिस्टेंस से ही देखा। ड्राइंग नियरर एंड नियरर, और जो हेडलाइट थी वो हमारे पास और पास आते जा रही थी। It seemed into the station without making steamed into the station without making much noise for the rails were slippery. और वो धीरे धीरे स्टीम उड़ाती हुई स्टेशन के अंदर बिना आवाज़ के, ज़्यादा आवाज़ के पहुँची। वो धीरे धीरे स्टेशन पे ऐसे क्यों आई? क्योंकि जो रेल्स थे वो ठंड के दिन थे, वो काफ़ी स्लिपरी हो चुके थे। जो पट्टियाँ होती है रेल की पटरियाँ, वो काफ़ी स्लिपरी थी। There still being much ice and snow on the train track, और बहुत ठंड होने के कारण बर्फ़ गिर रही थी, तो जो ट्रैक थे जहाँ पे रेल ट्रेल ट्रैक पे जिस पे ट्रेन चल रही थी उस पर काफ़ी आइस, बर्फ़ और स्नो होने के कारण उसका जो मूवमेंट था वो बहुत स्लो था and without making much noise. अभी ये जो पिक्चर दिखाया गया है वो इस टाइप का पिक्चर है। ये है प्लेटफॉर्म। इस प्लेटफॉर्म पे यहाँ पे ये जो पटरी, ये ट्रैक्स हैं, <coughs> ये ट्रैक्स काफ़ी स्लिपरी हैं। ये स्टीम इंजन है। पहले जो इंजन्स हुआ करते थे वो कोयले से या स्टीम से चलते थे, तो हवा में स्टीम जा रहा है। ये ट्रेन जो का इंजन जो है वह धीरे धीरे आ रहा है। These are the some people जो विथ लगेज उधर आके खड़े हुए हैं ट्रेन के इंतज़ार में। यहाँ ये जो कुछ कार दिखाई गई है, एम्प्टी कार्स हैं जो स्टेशनरी है, वहाँ रुकी हुई है। ऐसी जगह उन्होंने ढूंढी थी कि उसमें जाके बैठे थे और इस ट्रेन को दूर से देख रहे थे। तो ये जो कंप्लीट अभी तक के डिस्क्रिप्शन बताया गया है वो इस टाइप का डिस्क्रिप्शन था। Come, I said to Jack, मैंने जैक को कहा, यानी किसने, जो हमारे ऑथर हैं, जो हमारे राइटर हैं, that is W H Davis, उसने अपने फ्रेंड जो उसका कंपेनियन उसके साथ था जिसका नाम था जैक, उसे बोला कम आओ, there is no time to lose, हमारे पास बिल्कुल टाइम नहीं है टाइम वेस्ट करने के लिए। And we quickly jumped out of the empty car, और हमने बहुत जल्दी से एम्प्टी कार से जंप मार के बाहर निकल गए। This fast passenger train carried a blind baggage car. ये जो फास्ट पैसेंजर ट्रेन थी उसके पीछे एक ब्लाइंड यानी जिसमें कुछ दरवाजे खिड़कियाँ नहीं होते हैं, जिसमें सामान को कैरी किया जाता है, उसको बोलते हैं ब्लाइंड बैगेज कार। उसके साथ वो बैगेज कार भी लगा हुआ था। This means that the end nearest to the engine was blind in having no door. इसका मतलब ये था, ये जो ब्लाइंड बैगेज कार का मतलब क्या होता है कि जो इंजन के पास का जो एंड है वहाँ पे एक कंपार्टमेंट या कुछ ऐसे लगा हुआ है जहाँ पे कोई दरवाजे नहीं थे। Our object was to suddenly appear from a hiding place. हमारा ऑब्जेक्ट ये था कि हम जल्दी से हाइडिंग प्लेस जहाँ हम छुपे हुए थे वहाँ से निकले। और डार्कनेस बीइंग फेवरेबल, और जो अंधियारा था वो हमको इस काम में बहुत मदद कर रहा था, वो हमारे फेवर में था, हम लोग हमारे को चाहिए था जैसे हमें कोई ना देख सके। And leap on the step of this car, और ये जो कंपार्टमेंट था, ये जो और उस, उस कार जिस कार में हम बैठे थे उसमें से हमने एक जंप मार के निकले। And from that place to the platform, और वहाँ से हम प्लेटफॉर्म में आना था। This being done when the train was in motion, पर ये हमको कब करना चाहिए था? जब ट्रेन एक्चुअली चल रही थी, ट्रेन स्टेशन पे अप्रोच हो रही थी। Knowing that the conductor who was always on the watch for such doings rarely stopped the train to put the men off. जो कंडक्टर्स थे, जो गाड़ी को कंडक्ट करते थे, जो मूवमेंट को पूरा रन करते थे, who was always on the watch for such doing, वो हमेशा जानते थे कि कुछ लोग ऐसे रहते हैं जो ऐसे दौड़ दौड़ के बिना टिकट के ट्रेन में चढ़ते हैं, वो हमेशा उन लोगों की तरफ ध्यान देते रहते हैं। वो कभी भी rarely stop the train to put man off, वो कभी नहीं, कभी हार्डली ही कभी ट्रेन को रोकते होंगे। Even when they sure of their presence, वो अगर इवन जानते भी हैं कि लोग ऐसे आ रहे हैं तो भी उस ट्रेन को वो जल्दी रोकना पसंद नहीं करते होंगे, करते हैं। और अगर उस कंडक्टर ने हमको पहले, यानी इसका मतलब वो दौड़ दौड़ के छुप छुप के बिना टिकट के ट्रेन के कंपार्टमेंट में घुस रहे हैं और कंडक्टर शायद जानते भी होंगे कि ऐसे लोग हमेशा रहते होंगे। अब यहाँ पे जो हमारे राइटर है उनका बोलना है कि अगर उसने हमको देख लिया रह, रहा होता, if he saw us before the train started, train start होने के पहले उसने अगर हमको ऐसे बिना टिकट के चढ़ते हुए देख लिया रहता, he would certainly make means to prevent us from riding. वो किसी न किसी तरीके से हमको वहाँ से निकाल लेता और हमको आगे उस ट्रेन से ट्रैवल नहीं करने देता, यानी हमको छुप के ही उस ट्रेन में चढ़ना था because we are travelling without ticket. When we had once taken possession of this car, no man could approach us until we reached the next stopping place. अगर हम एक बार उस कार में, उस जगह पे, कार मतलब रेलवे कैरिएज, यहाँ पे जो हम बोल रहे हैं that is for the compartment of the carriage. जो हम पहले कार बोल रहे थे एम्प्टी कार, मतलब वो एक्चुअल कार खड़ी थी। अब यहाँ पे किसके बारे में बात हो रही है कि जो रेलवे का जो डब्बा था उसमें अगर हम अपने पहुँच जाते, अगर हम उस बार उस कैरेज में या उस पोजीशन हमने ट्रेन में एंट्री कर लेती तो कोई भी हमको रोक नहीं पाता जब तक कि हम नेक्स्ट स्टॉप पे नहीं पहुँच जाते। यानी ट्रेन बीच में रोक के उनको उतारा तो नहीं जा सकता था। यानी चलती ट्रेन में अगर एक बार वो अंदर चले जाएँगे तो वो कम से कम नेक्स्ट स्टेशन तक के तो पहुँच ही जाएँगे without ticket, which probably be 50 miles और मच मोर। और जो नेक्स्ट स्टॉप था वो 50 मील के करीब दूर था, यानी हम एक साथ बिना टिकट के 50 मील तो ट्रैवल कर ही लेते। At this that place we would dismount, conceal ourselves, and when it was again in motion, make another leap for our former place.
उस जगह पे भी we would dismount, फिर से हम कहीं छुप जाते, अपने आप को छुपा देते और फिर से जैसे ही ट्रेन चलने लगती हम फिर से जंप मार के वापस अपनी प्लेस पे आ जाते। Of course the engineer fireman could reach us. जो इंजीनियर और फायरमैन हैं वो हम तक के पहुँच सकते थे, वो हमको इस तरीके से करते हुए देख रहे थे। But these men were always indifferent, पर वो लोग थोड़े अलग ही हुआ करते हैं। They never interfered, their business being ahead instead of behind the engine. तो उनका जो काम था वो ये था कि इंजीनियर्स का और फायरमैन वगैरह का कि अपने काम से वो मतलब रखते थे। उनका काम जो था वो बिजनेस बीइंग अहेड, उनका काम आगे का था, न कि ये देखने का कि इंजन के पीछे या लोग किस तरीके से अंदर जा रहे या आ जा रहे थे। तो इंजीनियर और फायरमैन तो इन मैटर्स पे कहीं पे भी कुछ भी इंटरफेयर नहीं करते हैं, करते थे या करते हैं। द ट्रेन विसल, ट्रेन की सी विसल बजी almost before we were ready, लेकिन उस टाइम तक हम बिल्कुल रेडी नहीं थे। And pulled slowly out of the station, और धीरे धीरे ट्रेन स्टेशन के बाहर जाने लगी। I allowed my companion the advantage of being the first to jump. मैंने अपने कंपेनियन को, जो मेरा साथी था, उसको पहले बोला कि तुम जंप मार के ट्रेन पे चढ़ो। Owing to his maimed hand, उसके जो हाथ थे उसमें तीन फिंगर्स थी। मेमेड का मतलब होता है क्रिपल्ड, या Jack has only three fingers on one hand, एक हाथ पे तीन फिंगर्स थी जिसकी वजह से उसको एक हैंडीकैप जैसा भी बोला जा सकता था। ऐसा हाथ होने की वजह से जो राइटर है हमारे ऑथर जो डब्ल्यू एच डेविस है, उसने अपने फ्रेंड को पहला चांस दिया कि वो ट्रेन में जंप करे और उसमें चढ़ जाए। The train was now going faster, लेकिन उस ऐसा करते करते ट्रेन और फास्ट हो गई एंड फास्टर फास्टर होते जा रही थी। And we were forced to keep pace with it, और अगर हमको ट्रेन पकड़नी थी तो हमको भी उतना फास्ट दौड़ना था, उतना पेस उतनी स्पीड बना के रखनी थी। Making a leap he caught the handle bar and sprang lightly on the step. उसने क्या किया, एक जंप मारा, हैंडल बार को पकड़ लिया और धीरे से स्टेप पे स्प्रेंग करके लाइटली खड़ा हो गया। After which my hand quickly took possession of this bar. इसके बाद मैंने भी ट्रेन पे उस पर चढ़ने की कोशिश कर कोशिश की और मैंने भी उस बार को जाके जोर से जल्दी से पकड़ लिया। I ran with the train, train के साथ मैं दौड़ रहा था। Prepare to follow his example, और मुझे भी वैसा ही करना था जो कि जैक ने किया था, उसी के एग्जाम्पल को फॉलो करना था। टू माई सरप्राइज, मैं बहुत हैरान रह गया। Instead of at once play once taking his place on the platform, my companion stood thoughtlessly irresolute on the step.
मेरे इस फ्रेंड जिसको एक कोना ले लेना चाहिए था या प्लेटफॉर्म पे चले जाना था, ट्रेन के अंदर चले जाना चाहिए था, मेरा जो कंपेनियन है वो बिना कुछ सोचे समझे, बिना कुछ डिसाइड किए, इरिजोल्यूट यानी विदाउट डिसाइडिंग और एनीथिंग, उस स्टेप को पूरा घेर के खड़ा हो गया। उसने मेरे लिए कोई स्पेस नहीं रखी, leaving me no room to make the attempt, यानी मैं अटेम्प्ट भी नहीं कर पा रहा था उस वक्त कि मैं उस पे स्टेप पे पैर रख पाऊँ। But I still held to the bar, लेकिन मैंने बार को तो हाथ में पकड़ा ही हुआ था। Though the train was no now going so fast that I found great difficulty in keeping step with it. अब ट्रेन बहुत ज़्यादा फास्ट हो चुकी थी और मेरे लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट था कि मैं स्टेप पे अपना पैर रख सकूं। I shouted him to clear the step. मैंने उसको चिल्ला कर कहा कि स्टेप को क्लियर करो, मेरे लिए जगह बनाओ। This he proceeded to do very deliberately. उसने ये किया लेकिन बहुत धीरे धीरे से, डेलिबरेटली, जैसे कि न करना चाहता हो, ऐसा मेरा सोचना था। Taking a firmer grip on the bar, मैंने और ग्रिप जोर से पकड़ी बार पे। I jumped but it was too late for the train was now going at a very rapid rate. और इस वक्त बहुत लेट हो चुका था, ट्रेन इस वक्त बहुत फास्ट चल जा रही थी। My foot came short of the step, मेरा पैर स्टेप पे नहीं रह पाया। एंड I fell, और मैं वहाँ पे गिर गया। And I still clinging to the handle bar, पर मेरा हाथ अभी भी हैंडल बार पे लगा हुआ था। मैं अभी तक के मेरा हाथ होल्ड किया हुआ था मैंने हैंडल बार पे। That was dragged several yards before I relinquished my hold. मैं कई यार्ड्स तक के कई रास्ता जो है ट्रेन के साथ घसीटता हुआ चलता गया जब तक के कि मैं पकड़ सकता था, और आखिर मैंने उस, उसको छोड़ दिया। मैंने उस रिलिंक्विश्ड मतलब छोड़ दिया, लीव कर दिया उसको। Relinquish mean let go और रिलीज, जब तक कि मैंने अपने हाथ को उधर से रिलीज किया मेरे होल्ड को। And there I lay for several minutes, और उसके बाद मैं कुछ देर के लिए, कुछ मिनट्स के लिए वहाँ पड़ा रहा। फीलिंग अ लिटिल शेकन, मैं पूरा हिल चुका था, अपने आप को बहुत घबरा चुका था। Whilst the train pass swiftly into the darkness, और जो ट्रेन है वो स्विफ्टली बहुत स्लो अपने हिसाब से फास्ट जो है डार्कनेस में उस रास्ते को क्रॉस कर लिया। नाउ अभी ये जो सीन बताया गया था उसका डिस्क्रिप्शन ये है कि ये जो है this is a fast moving train, fast moving train. ये जो है दिस इज जैक, ये जो है हमारे author. Now these are the handle bars जिसको उसने हाथ पकड़ के जिस पे पूरे स्टेप पे वो खड़ा हो गया। Now if the author want to ऑथर को भी यहाँ पे आकर खड़े रहना था तो उसने हैंडल बार को तो पकड़ लिया था, पर यहाँ पे स्टेप रखने के लिए उसे कोई भी प्लेस नहीं थी जैसे कि वो वहाँ स्टेप रख के वहाँ पे खड़े रह सके और ख़ुद वो भी ट्रेन के साथ मूव हो सके। तो ये दिस वॉज द प्रॉब्लम जिसकी वजह से वो जो हमारे डब्ल्यू एच डेविस जी हैं वो स्टेप न रख के नीचे गिर पड़े from the fast moving train, और वो होल्ड इस बार को होल्ड किए हुए थे जिसकी वजह से पैर नहीं रख पाए थे, होल्ड किए हुए थे तो ट्रेन उनको लटकाती हुई कुछ यार्ड्स तक अपने साथ कैरी करके गई। एंड देन उन्होंने जब हाथ छोड़ा, when they release the handle bar, वो वहाँ पे गिर गए और कुछ टाइम के लिए वैसे ही पड़े रहे। Even then I didn't know what had happened, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था आखिर क्या हो गया था। For I attempted to stand, लेकिन मैंने फिर भी खड़े रहने की कोशिश की, but found that something had happened to prevent me from doing this, पर कुछ तो हो चुका था जिसकी वजह से मैं बिल्कुल खड़े नहीं हो पा रहा था। Sitting down in an upright position, मैं खड़े तो नहीं हो पाया पर उठ के बैठ गया प्रॉपर पोजीशन में। I then begin to examine myself, और फिर मैंने खुद को एग्जामिन करना शुरू किया कि बाकी सब मेरे पार्ट्स ठीक हैं या नहीं। And now I found that the right foot was severed from the ankle, जो मेरा राइट फुट था, मेरा जो राइट पैर का हिस्सा था वो कट चुका था मेरे एंकल के हिस्से से, मेरा जो फुट था, मेरा जो पैर था वो कट गया था। This discovery did not shock me so much as the thought was which quickly followed. ये जो बात थी मुझे उतना शॉक नहीं की, लेकिन जो सब कुछ हुआ था वो सब बातें जैसे ही मेरे दिमाग में आई तो मुझे ऐसा लगा कि शायद मेरा एक एक बॉडी पार्ट टूट जा गया रहा होगा, इसलिए सिर्फ पैर टूटने की बात ने मुझे उतना शॉक नहीं किया। For as I could feel no pain, pain मैं अभी तक दर्द महसूस नहीं कर रहा था। I did not know but what my body was in several parts, मैं ये देखना चाह रहा था कि क्या मेरी बॉडी पूरे टुकड़े टुकड़े में टूट चुकी थी। And I was not satisfied until I had examined every portion of it, और मैं अपने आप को तब तक के सेटिस्फाई नहीं कर पाया जब तक कि मैंने अपनी बॉडी के हर पोर्शन को टच करके एग्जामिन किया कि सब ठीक है कि नहीं। Seeing a man crossing a track, उसी वक्त मुझे एक आदमी दिखाई दिया जो ट्रैक को क्रॉस, क्रॉस कर रहा था। I shouted him for assistance, मैंने जोर से चिल्ला के उसे मदद के लिए बुलाया। He looked in one direction and another, उसने एक तरफ देखा फिर दूसरी तरफ। And not seeing me in the darkness, पर इतना अंधियारा था कि मुझ, वो मुझे नहीं देख पाया। And was going his way, वो फिर अपने रास्ते पे जाने लगा था। When I shouted again, फिर मैंने जोर से चिल्ला के बुलाया। This time he looked full my way, उस टाइम पे उसने मुझे पूरा देख लिया। But instead of coming nearer, पर वो मेरे पास आने के बजाय he made one bound in the air, उसने जोर से हवा में जंप लगाया। नियरली फेल, उस जंप लगाने से वो के बाद वो गिर पड़ा।
Scrambled to his feet, और ऐसे लड़खड़ाता हुआ अपने पैरों पे, was off like the shot from the gun, वो इस तरीके से जोर से भाग गया जैसे कि बंदूक की गोली भागती है, इस तरीके से वो मेरे को देख के भाग गया। This man was sought after for several weeks, इस आदमी को काफ़ी दिनों तक के ढूंढा भी गया। By people curious to know who he was, कई लोग जानना चाहते थे कि आखिर वो कौन था। बट वॉज नेवर फाउंड, पर हम कभी उसको ढूंढ नहीं पाए कि वो कौन था। And no man came came forward to say I am he, न ही कोई ऐसा आदमी था जो सामने आया और ख़ुद से बोले कि मैं था वो। Having failed to find this man man जब हम उस आदमी को ढूंढ नहीं पाए, people at last begin to think I was under ghostly impression. तो लोग यह सोचने लगे कि मेरा जो उस वक्त हालत था वो एक भूत के बराबर हालत था, उसने मुझे एक भूत समझ के भागा होगा। Probably that was probably that was the other man's impression for whoever saw pity make the same speed as fear. इस लाइन का मतलब है प्रोबेबली यानी शायद या ज़्यादा करके ये हुआ होगा कि अगर कोई पर्सन भूत के समान समझ के का इम्प्रेशन लेगा, अगर कोई पर्सन मेरा इम्प्रेशन भूत के जैसा लिया तो नेचुरली है, फॉर हुएवर सॉ पिटी मतलब नेचुरली है कि वो डर के मारे अफ्रेड होके, पिटी वर्ड जो यहाँ पे यूज़ किया गया है वो उस अफ्रेड होके डर के मारे वहाँ से तेज भाग कर ही जाएगा। इस लाइन का मतलब है कि probably that was other man's impression, यानी जिसने मुझे यहाँ देखा होगा उसका यही इंप्रेशन रहा होगा कि अगर उसने मुझे भूत समझा होगा तो वो घबरा के डर के मारे पिटी यानी बेचारा तेज स्पीड में भागेगा नहीं तो क्या करेगा। दैट वॉज द इम्प्रेशन, ऐसा हुआ होगा। Another man who after this approached who was a workman on the line, दूसरा आदमी जो फिर मेरे तक के आया वो शायद वर्कमैन था, लाइन पे काम करने वाला, लाइन को चेक करने वाला, रेलवे का ही कोई इंसान था। And at the sound of my voice, जब उसने मेरी आवाज़ सुनी, he seemed to understand at once what had occurred, ये देख के वो बिल्कुल समझ गया कि क्या आखिर हुआ होगा, क्या हो चुका था मेरे साथ। कमिंग फॉरवर्ड क्विकली, वो जल्दी से मेरे पास आया। ही लुक्ड मी ओवर, उसने मेरी तरफ ध्यान से देखा। वेंट अवे, और वो चला गया। इन अ मिनट, एक मिनट के बाद, टू और टू, एक मिनट और दो कुछ देर में, return with the assistance of several others to convey me to the station, कई असिस्टेंट्स को अपने साथ लेके आया जैसे कि वो मुझे स्टेशन तक के पहुंचा सके। A number of people who were still there, so that when I was placed in the waiting room to bide the arrival of the doctor.
कई लोग वहाँ पे थे, उस वक्त तक भी वहाँ पे थे जब मुझे वेटिंग रूम तक के लेके जाया गया था और मैं वहाँ पे बैठना ही था, मुझे I have to wait, मुझे इंतज़ार ही करना था, इसके सिवा मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था। बाइड यानी मेरे लिए कंपलसरी जैसे हो गया था कि मुझे रुकना ही है, बाइड यानी वेट, वेट करना ही था till the arrival of the doctor, doctor के आने तक के। I could see no other way of keeping a calm face before such a number of eyes than by taking out my pipe and smoking, smoking. अब I could see no other way of keeping a calm face, अब मुझे अपने, अपने आप को शांत दिखाना था, तो मेरे पास और कोई तरीका नहीं था अपने आप को शांत दिखाने का। इतने सारे लोग जो मुझे घूर के देख रहे थे उनके सामने, तो उसके लिए मैंने क्या किया, उस वक्त अपना पाइप निकाल लिया एंड, एंड स्मोकिंग करने लगा। एंड एस, ये एक एक्शन था, ये जो ऐसा एक्शन था मेरा, विच आई एम टोल्ड, जो ये बोला जाता था, उसने ज़्यादा चर्चा बटोरी थी लोकल प्रेस में than my accident. I am told cause much sensation in the local press. Note, W H Davies lost his foot in this accident. उन्होंने अपना पैर गंवाया था इस एक्सीडेंट में। He was taken to the hospital, उन्हें हॉस्पिटल लेकर, लेके जाया गया। लुक्ड आफ्टर वेल, उन पर ध्यान दिया गया। He had to undergo two operations, उनके टू ऑपरेशंस हुए। His leg was amputated, cut, उसका पैर पूरी तरह से काट दिया गया, नी से लेके पूरा लेग ही उनका काट दिया गया। तो उनका फुट इंजर हुआ था पर पूरा लेग कट गया। व्हेन ही वॉज बेटर, जब वो ठीक हुए, and could move about on crutches, और जो अपने बैसाखी थी उस पर मूव कर पा रहे थे, वो वापस इंग्लैंड में आए। He then began to write poems and stories, उन्होंने पोएम्स और स्टोरीज लिखना स्टार्ट की, but had a hard time trying to find a publisher, लेकिन उनको उस टाइम पे कोई पब्लिशर नहीं मिल पा रहा था जो उनकी पोएम्स और पोएट्रीज को पब्लिश करे। All this incidents and experience are described in this autobiographies. Graphy, उन्होंने अपनी एक ऑटोबायोग्राफी यानी खुद के लिए, खुद के बारे में लिखी हुई जो बुक थी उसमें ये सब कुछ लिखा है, which is well worth reading. It is written by W H Davies. About the author, W H Davies was born in 1871 in Newport, South Wales. जब उन्होंने स्कूल अपने अर्ली एज में छोड़ दिया एंड बिगिन टू ट्रेड, थोड़ा बिजनेस शुरू किया, एंड टुक अ ट्रैम्पटिंग लाइफ, यानी एक वेगाबॉन्ड, इधर उधर घूमते रहने की गंदी सी लाइफ जो आवारा लोग रहते हैं उस टाइप की लाइफ जो है इंग्लैंड और अमेरिका में बिताई। This excerpt is taken from the autobiography of Super Tramp. उन्होंने ये जो एक्सट्रैक्ट है वो सुपर, एक ऑटोग्राफी ऑफ सुपर ट्रैम्प करके लिखी है उन्होंने, उसमें ये लिखा हुआ था। Which is the story on his life on the road. ये स्टोरी है उनकी लाइफ जो उन्होंने ऐसे रोड पे, रास्ते पे घूमते हुए गुजारी थी। Later on he wrote two more books भी उन्होंने लिखे थे about his life, a poet's pilgrimage, pilgrimage मतलब संन्यास ले लेना, लेटर डेज और आखिरी अपने लाइफ के टाइम में, बाद में एटीन नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में ही रोट अ लॉट पोइट्रीज उसने, उन्होंने काफ़ी पोइट्रीज लिखी और the best of his poems थी that is the subject of nature यानी नेचर से रिलेटेड पोइट्रीज जो है उन्होंने बहुत ज़्यादा लिखी थी।